हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my YouTube channel. आज मैं bridal dupatta बनाने की तरकीब को लेकर आ गई हूँ, जिसे मैंने घर पे बनाया हुआ है। अगर आप भी बहुत ही हेवी bridal dupatta घर पे बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखिए, आपको पता चल जाएगा कि मैंने इसे कैसे बनाया। देख सकते हैं बहुत ही हेवी वर्क का ये dupatta है। इस पर मैं हेवी लेस अटैच करने वाली हूँ, जिससे ये bridal dupatta बन के रेडी हो जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं मैंने इसे कैसे अटैच किया है। लेस भी मैंने बहुत हेवी लिया हुआ है। अगर आप भी बहुत ही कम प्राइस में थोड़ी सी मेहनत करके bridal dupatta घर पे बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखते रहिए। आपको परफेक्ट कॉर्नर के साथ bridal dupatta बनाने की तरकीब मैंने इसमें बताया है। लेस को अटैच करते हुए एक बात का ध्यान ज़रूर रखिएगा, लेस को कॉर्नर से बिल्कुल अटैच नहीं करना है। आप देख सकते हैं मैंने पाँच छः इंच का गैप रखते हुए यहाँ पे लेस को अटैच करना स्टार्ट कर दिया है। आप देख सकते हैं ऐसे ही हम लेस को अटैच करते जाएंगे। ये मैं गरारे के लिए लेस को अटैच करके bridal dupatta बना रही हूँ। आप चाहें तो लहंगे के लिए भी bridal dupatta बना सकते हैं इसी तरकीब से। ऐसे ही सारे कॉर्नर को परफेक्ट तरीके से हम बैठालते जाएंगे और कॉर्नर हमारा बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बन के रेडी हो जाएगा। अगर आपको bridal dupatta बनाने में या कॉर्नर बैठालने में दिक्कत आती है तो इस वीडियो को देख के आप समझ जाएंगे कि dupatta का कॉर्नर लेस अटैच करते हुए कैसे बैठाला जाता है। उसे बनाने के लिए बहुत ही आसान तरीका मैं लेकर आई हूँ, बिल्कुल परफेक्ट और बहुत ही आसान तरीके से इस दुपट्टे को आप बना के रेडी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैं कॉर्नर पे आ चुकी हूँ। इसे पूरा हम फुल पहले स्टिच कर लेंगे, उसके बाद से इसके कॉर्नर को हम अटैच करेंगे। आप देख सकते हैं बिल्कुल इसी तरीके से इसको अटैच करना है। ऐसे आपका कॉर्नर बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बन के आएगा और पता भी नहीं चलेगा कि आपने खुद से इसे बना के रेडी किया हुआ है। तो चलिए फिर इसे स्टिच करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप भी हेवी dupatta घर पे बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखिए। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए, बेल आइकन के घंटी को पुश करना ना भूलिएगा। ऐसे आपको हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो आप देख सकते हैं मेरा dupatta कैसा लग रहा है। इसे बिल्कुल कॉर्नर तक हम सिलते हुए आएंगे, फिर इसको फोल्ड करते हुए हम इसको राउंड में घुमाते हुए थोड़ा सा स्टिच करेंगे, फिर इसे हम घुमा लेंगे। आप देख सकते हैं दूसरे साइड से मेरा लेस अटैच होना स्टार्ट हो गया है। ऐसे तरीके से अगर कॉर्नर को आप भी बनाएंगे तो आपका भी दुपट्टे का कॉर्नर बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बन के रेडी हो जाएगा। अक्सर कोई भी कपड़ा स्टिच करते हुए हम नंबर को दो पे रखते हैं ताकि हमारी stitching बिल्कुल छोटे साइज में हो और बिल्कुल परफेक्ट हो, लेकिन लेस को अटैच करते हुए फोर पे कर लेना चाहिए। ऐसे लेस में थोड़ा सा भी झोल नहीं आता है और बहुत परफेक्ट तरीके से लेस बन के रेडी होता है। आप देख सकते हैं बिल्कुल इसी ट्रिक के साथ आप भी लेस को अटैच करेंगे। नेट का dupatta हो या कोई भी हेवी dupatta हो, आप इस ट्रिक के साथ बिल्कुल परफेक्ट कॉर्नर के साथ bridal dupatta बना के रेडी कर सकते हैं। लहंगा हो, गरारा हो, bridal कोई भी dupatta हो, आप बना के रेडी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट तरीके से हमारा लेस बन के रेडी हो रहा है।
तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं चारों तरफ से मैंने लेस को अटैच कर लिया है। एंड में एक ट्रिक है जिसे मैंने इसे बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बनाया हुआ है। थोड़े से लेस को हम तिरछा कट करेंगे। आप देख सकते हैं मैंने पहले से कट कर दिया है। उसके बाद से ऊपर वाले लेस को रखते हुए हम अटैच करेंगे। ऐसे हमें समझ में नहीं आता कि हमने जोड़ कहाँ पे रखा हुआ है। जो हम लेस अटैच करना स्टार्ट करते हैं वहाँ पे थोड़ी सी जोड़ तो आती ही है, तो इसलिए इसे थोड़ा सा तिरछा हम कट कर देंगे नीचे वाले लेस को। ऊपर वाले लेस को हमें कट नहीं करना है। नीचे वाले लेस को हम कट करेंगे और ऊपर वाले लेस को उस पर रखते हुए एक इंच इस पर ऊपर करेंगे और इसे हम स्टिच कर लेंगे। अगर इस ट्रिक के साथ आप भी लेस को अटैच करेंगे तो आपका लेस पता नहीं चलेगा कि इसका जॉइंट कहाँ पे आया हुआ है। आज की मेरी बिल्कुल आसान और न्यू ट्रिक आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा और थोड़ी सी वीडियो यूजफुल लगे तो अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करिएगा। आप देख सकते हैं लेस हमारा बिल्कुल परफेक्ट तरीके से अटैच हो चुका है। चलिए मैं इसे फैला के दिखाती हूँ dupatta बनने के बाद से कैसा दिख रहा है। बहुत ही प्यारा dupatta लग रहा है। आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ये ब्यूटीफुल सा dupatta आपको कैसा लग रहा है? ये बहुत हेवी वर्क है, इसमें स्टोन वर्क भी है, आप देख सकते हैं, और इसका लेस भी है वो भी बहुत हेवी है। बनने के बाद से ये बहुत प्यारा लग रहा है। तो अगर आप भी इस ट्रिक के साथ लेस अटैच करना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखिए और लेस को घर पे स्टिच करके हेवी bridal dupatta आप भी आसान तरीके से बना सकते हैं। तो आज की मेरी वीडियो कितना यूजफुल लगी कमेंट करना ना भूलिएगा। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलती हूँ नई वीडियो नई स्टिचिंग के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।